मूसे वाला हत्याकांड का सबसे बड़ा सबूत मूसे वाला हत्याकांड के सबसे बड़े हमराज सेसी टीवी में वारदात वाले हैवान मूसे वाला हत्याकांड से चुड़ा ये सबसे नया सबूत है मूसे वाला हत्याकांड से चुड़ी ये सबसे एहम तस्वीर है मूसे वाला हत्याकांड के तमाम राजों से ये तस्वीर परता उठा सकती है न्यूज 18 एंडिया के हाथ लगी ये वो तस्वीर है जिसके बारे में ये दावा किया जा रहा है कि ये वही आरोपी मनु खुसा और जगरूप रूपा हैं जो वारदात के सबसे बड़े हमराज हैं तारीख 21 जून मोगा के समालसर गाउं से आई इन ही तस्वीरों के बारे में ये दावा किया जा रहा है कि ये मनु खुसा और जगरूप रूपी हैं जिन्होंने मूसे वाला हत्याकांड में अपनी एहम भूमी का निभाई है फरार चल रहे इन दोनों ही आरोपियों की अब ये तस्वीरें सामने आई है जिसमें आरोपी बाइक पर सवार दिखाई दे रहे हैं पुलिस के लिए सिद्दू मूसे वाला हत्याकांड की एक एक गुथी को सुलजाना किसी चुनोती से कम नहीं है गिरपतार आरोपियों सूटर से पुलिस को लगता टिप मिल रही है लेकिन अभी भी सिद्दू मूसे वाला हत्याकांड के दो सूटर जगरूप, रूपा और मनप्रीत मानू पुलिस की गरप से कोसो दूर है यही बज़े है कि पंजाब से लेकर मत्रदेज, राजिस्तान, हरियाना और मुंबई इन तमाम जगों पर दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस च्छापे मारी कर रही है मूसे वाला की हत्या के बाद से लगातार पुलिस जगरूप, रूपा और मनू खुसा को तलाश कर रही है लेकिन हर जगे च्छापे मारी करने के बावजूद ये दूनों ही आरोपी अभी तक पुलिस के शिकंजे से बचे हुए है लेकिन ही तस्वीर आरोपियों तक पहुँचने के लिए एक एहम कड़ी साबित हो सकती है बताया जा रहा है कि 29 माई को मूसे वाला की हत्या के बाद दूनों पंजाब की अलग-अलग जगों पर छिपे रहे लेकिन 29 जून की इस तस्वीर में दूनों आरोपी मोगा जिले के एक गाउं से निकलते दिखाई दे रहे हैं और यही वज़े है कि पुलिस अब दूनों आरोपियों पर शिकंजा कसने के लिए मोगा समेत अलग-अलग जगों पर छापे मारी अभियान में जुटी हुई है जम्मू कश्मीर, उत्राकांड, मद्यपिदेश, अतीजगर और आसम समेत कई राज्यों में भारी बारिश लोगों के लिए मुसीबत लेकर आई है इन राज्यों के कई जिले ऐसे हैं जहां भारी बारिश और बार के बाद समपर तूट चुका है जबकि कई गाउं टापू में तदिल हो गए है हालात यह हैं कि लोगों के सामने ना सिर्फ अपनी जान बचाने की बल्कि खाने पीने के सामान के लिए भी काफी दिखतों का सामना करना पर रहा है कि कहीं पानी में डूप गए सेकड़ों मकान कहीं सैलाब के बीच पसी लोगों की जान चारों तरफ बार से परवादी से हाहका जमुकश्मी के पुंच से आई इन तस्वीरों को देखिए पुंच में भारी बारिश के बाद बेतार नदी में आई बार में दो लोग फस गए हैं काफी देर तक दोनों लड़के नदी के बीच एक पत्थर को पकड़ कर खुद को बचाने का प्रयास करते रहे तभी कुछ लोगों ने इस बात की जानकारी पास में ही मौजूद सेना के कैम्प को दी जिसके बाद सूचना मिलने पर सेना के जवान वहां पहुँचे और दोनों को नदी से बाहर निकालने की कोशिश में जुट गए रेस्क्यू ऑपरेशन में जुटे कुछ जवान एक रसी के साहरे नदी में उत्रे पानी के तेज बाहाब के बीच कुछ जवान जैसे तैसे उन युवकों के पास पहुँचे और काफी कोशिश के बाद दोनों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया बाड़ो बारिश के बीच हैरान कर देने वाली कुछ तस्वीरे चतिस गड़ के बस्तर से भी सामने आई बस्तर में जोरदार बारिश के बाद आम जन जीवन अस्त्वियस्त हो गया कई गाउं का संपर्ट तूट गया इस बीचे गरवती महिला बाड़ में पस गई वो पंते नदी को पार कर अस्पताल तक ले जाने के लिए लोगों के पास कोई सुविदा नहीं थी इस बात की जानकारी मिलते ही ततकाल एक रेस्क्यू टीम को रवाना किया गया जिसके बाद रेस्क्यू टीम के लोगों ने किसी तरह उस महिला को लेकर नदी के किनारे पहुँचे लेकिन बताया गया कि इस दोरान महिला ने नदी किनारे ही बच्चे को जन दिया उसके बाद माँ और बच्चे को अस्पिताल में भर्ती करवा दिया गया अस्सम के विशुनात में भी कुछ ऐसा ही नजारा दिखा सडकों पर गुटनों तक पानी और सेलाब में डूबे मकान उस जगा की हालत बताने के लिए काफी थे हर तरफ पानी ही पानी जमा होने से घर से बाहर निकलना मुश्किल हो गया गली मुहले की सडकों या में रोट चारू तरफ पानी ही पानी लोगों को परिशान कर रहा है लोग कमर तक पानी में चलकर सुरक्ष जगों की तरफ जाते दिखाई दिये राडिस्तान के धोरपुर में इतनी बारिश हुई कि सड़कों पर दो फीट तक पानी जमा हो गया जो जहां था वो वहीं फस गया बारिश के बीच गाड़ियां रिंगती नजर आई शेहर के दिशले इलाकों में बारिश का पानी लोगों की घरों में घुज गया लोगों को कहीं आने जाने के लिए काफी परिशानियों का सामना करना पड़ा बार बारिश की वरसे नदिया और नाले उपान पर हैं बार प्रभावत राज्य लोगों को पहाड़ों और नदियों से दूर रहने की इदायत लगातार वहां से मिल रही है लेकिन इसके बावजूद कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अपनी जान जोखिम में डाल कर इन्हें पार करने की कोशिश करता दिखाए दे हैं इनकी इस बेफकूफी का नतीजा ये होता है कि उनकी जान पर बनाती है इस सो पंटेस हैलाप को पार करने की जो कोशिश की गई उसके अन्जाम की ये तस्वीरे बैल गाड़ी पलट गई और लहरों के बीच पस गए ये दो बैल जो बैल गाड़ी से बंधे थे सैलाप का जोर ऐसा था कि ना तो बैल गाड़ी निकल पा रही थी और ना ही इस से बंधे ये दो बैल सेलाब से जोखिम लेने की ये तस्वीरे महाराश्ट के चंद्रपुर की है बताया जा रहा है कि सामने लहरों का उफान देखने के बावजूद बैलगारी का चालक रुखने की बजाए इस बरसाती नाले को पार करने का जोखिम उठाता दिखाई दिया जिसका नतीजा आपके सामने है लहरों में पहले तो बैलगारी का संतुलन बिगडा और पूरी की पूरी बैलगारी लहरों में पलट गई बैलगारी चालक के मदद के लिए कई लोग आए लेकिन लहरों का जोफिशे काफी देर तक नाकाम साबित हूए आखिरकार लहरों के जोर से ही बेलगारी में बंधे बेल समले और फिर बेलगारी सीधी होती ही बेल ही इसे खीच कर बाहर ले आए जल्दबाजी के चक्कर में लोगों के सैलाब को पार करने की तस्वीरे अक्सर सामने आती रहती है पुलिस और प्रशाशन बरसाती नाले और सेलाव से दूर रहने के लिए अक्सर हिदायत भी जारी करते हैं लेकिन लोगों को भला कौन संचाए अब कोलापुर से आई इन तस्वीरों को ही देख लीजे यहां प्रशाशन की मनाही के बावजूद लोग पहाडों पर चड़ गए बरसात में पहाडों से लेंस्लाइट के खत्रे के बीच प्रशाशन यहां नो एंट्री का आदेश जारी कर चुका है लेकिन लोग जब पहा किये बिना निकलने की कोशिश कर रहे हैं इसी बीच नाला पार करते समय एक यूवक सेलाव के बहाव में बह गया जैसे यूवक का संतुलन बिगड़ा और वो बहने लगा तो आसपास चीख पोकार मच गई और लोगों ने यूवक को बचाने की कवायत शुरू कर दी काफ